नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर राजधानी में केजरीवाल को हराने के लिए bjp का नया नारा, देश बदला है अब दिल्ली बदलो। जी हां, केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर की मौजूदगी में यहां दिल्ली प्रदेश bjp कार्यालय पर बुधवार को आम आदमी पार्टी के दर्जनों कार्यकर्ताओं ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। इस दौरान केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि अब यही नारा जोरों पर है कि देश बदला है दिल्ली बदलो। प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि दिल्ली के लोगों को आयुष्मान भारत योजना से फायदा नहीं मिल रहा है क्योंकि दिल्ली सरकार ने यहां पर योजना लागू नहीं होने दी। केजरीवाल पहले बोलते थे कि बंगला नहीं लेंगे, लेकिन एक नहीं चार-चार बंगले ले लिए। अब दिल्ली इनका चरित्र समझ चुकी है। जावड़ेकर ने केजरीवाल पर हमला बोलते हुए कहा कि उन्होंने बच्चों की कसम खाई कि कांग्रेस के साथ नहीं जाएंगे, लेकिन सत्ता के लिए कांग्रेस के साथ भी हो गए। अन्ना हजारे के आंदोलन के समय लोकपाल का नारा लगाकर सरकार में आए, लेकिन लोकपाल नहीं ला पाए। मोदी सरकार ने लोकपाल बहाल किया। pakistan ने यूएनएससी में उठाया तो झेलनी पड़ी किरकिरी, चीन के अलावा किसी ने नहीं दिया समर्थन। जी हां, कश्मीर को लेकर pakistan की पूरी दुनिया के सामने किरकिरी हो रही है। इसके बावजूद वह अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। इसी कड़ी में एक बार फिर pakistan को कश्मीर मसले पर pakistan की संयुक्त राष्ट्र में किरकिरी झेलनी पड़ी है। आपको बता दें कि हमेशा से ही पड़ोसी मुल्क का समर्थन करने वाले चीन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में एनी अदर बिजनेस के तहत कश्मीर मुद्दे पर क्लोज डोर मीटिंग का प्रस्ताव रखा। pakistan की ओर से की गई अपील के बाद चीन ने यह प्रस्ताव रखा था, जिसके लिए 24 दिसंबर 2019 की तारीख तय की गई थी, लेकिन तब मीटिंग नहीं हो पाई थी। रिपोर्ट के अनुसार कश्मीर का मसला चीन ने यूएनएससी की मीटिंग के दौरान उठाया। इस दौरान अस्थायी सदस्यों फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन और रूस के साथ 10 सदस्यों ने इसका विरोध करते हुए कहा कि यह मसला उठाने की आवश्यकता ही नहीं है। महाराष्ट्र में भी टैक्स फ्री होगी अजय देवगन स्टारर तानाजी, उद्धव सरकार जल्द करेगी इसकी घोषणा। जी हां, अजय देवगन की film Tanhaji the unsung warrior को जल्द ही महाराष्ट्र में टैक्स फ्री किया जा सकता है। महाराष्ट्र सरकार में मंत्री बालासाहेब थोराट ने ट्विटर पर बताया है कि इस फिल्म के विषय पर कैबिनेट की बैठक में चर्चा हुई, जहां उपस्थित ज्यादातर सदस्य फिल्म को टैक्स फ्री करार देने के हक में थे। ऐसे में मुख्यमंत्री uddhav thackeray जल्द ही इसे लेकर घोषणा कर सकते हैं। बालासाहेब थोराट ने ट्विटर पर मराठी भाषा में इसकी जानकारी शेयर किया है, जिसे पढ़ने के बाद लोग भी खुश नजर आ रहे हैं। इस फिल्म को बीते काफी समय से राज्य में टैक्स फ्री करने की मांग उठ रही थी।
मोदी सरकार के 36 मंत्री जाएंगे जम्मू कश्मीर में जनता के बीच, लोगों को बताएंगे आर्टिकल 370 हटाने के फायदे। जी हां, जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद अब हालात धीरे धीरे सामान्य होने लगे हैं। ऐसे में जनता के बीच अपनी पैठ बनाने के लिए मोदी सरकार कई अहम फैसले ले रही है। इसी कड़ी में जम्मू कश्मीर की जनता को अनुच्छेद 370 के हटाने के बाद अब उसके फायदे बताने के लिए केंद्र सरकार एक नई पहल कर रही है। जम्मू कश्मीर की आवाम को अनुच्छेद 370 के हटाए जाने से वहां पड़ने वाले सकारात्मक प्रभावों की जानकारी देने के लिए मोदी सरकार के 36 मंत्री राज्य में जाएंगे। मोदी सरकार के मंत्री 18 जनवरी से 25 जनवरी तक के बीच इन सभी मंत्रियों को आम जनता के बीच जाना होगा, जहां पर लोगों से रूबरू होंगे और सरकार ने जो अहम फैसले किए हैं उससे उनके जीवन में क्या असर पड़ेगा उसे बताएंगे। आर्थिक मंदी पर मोदी सरकार को सुब्रमण्यम स्वामी ने दी सलाह, कहा नोटों पर धन की देवी लक्ष्मी जी का चित्र छापा जाए। जी हां, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं राज्यसभा सदस्य सुब्रमण्यम स्वामी ने केंद्र सरकार को सलाह देते हुए कहा कि मौजूदा देश की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए नोटों पर धन की देवी लक्ष्मी जी का फोटो छापा जाना चाहिए। इस दौरान उन्होंने इंडोनेशिया में नोटों पर भगवान श्री गणेश जी की फोटो छपी होने की खबरों के बारे में पूछे जाने पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मैं तो कहता हूं कि हमारे नोटों पर भी लक्ष्मी जी का चित्र होना चाहिए। गणपति विघ्नहर्ता हैं, लेकिन देश की करेंसी को सुधारने के लिए लक्ष्मी जी का चित्र लगाया जाना चाहिए और किसी को इसमें बुरा नहीं लगना चाहिए। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में उन्होंने एक आयोजन में यह बात कही।